Hello everyone, welcome back to Richa's Manor. तो दोस्तों, Navratri शुरू हो चुकी है, आप सभी को Navratri की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। तो आज मैं बनाने वाली हूँ aloo ki sabji जो बिना मसाले Bina Tamatar के बनेगी। अगर आपके यहाँ टमाटर नहीं खाए जाते हैं तो आप ये सब्ज़ी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही टेस्टी बनती है। यहाँ पर मैंने आलू बॉईल करने रख दिए थे और मैं करीब तीन मीडियम साइज़ के आलू लूँगी। ये दो लोगों के लिए परफेक्ट रहेगा। अगर आप ज़्यादा लोगों के लिए बनाना चाहते हैं तो आप ज़्यादा आलू ले लीजिए। एक आलू मैंने निकाल दिया पूड़ियों के लिए, उसकी रेसिपी नेक्स्ट आने वाली है, आप उसको ज़रूर देखिएगा। Singhade ke aate की एकदम क्रिस्पी गोल गोल फूली हुई पूड़ियों की रेसिपी भी मैं शेयर करने वाली हूँ, उसको आप ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। तो आलूओं को इस तरीके से हमें फोड़ना है कि कुछ कुछ बड़े पीसेस रहें, बट बाकी जो भी आलू है वो मैश हो जाए अच्छे से, क्योंकि हमें इसमें टमाटर वगैरह ऊपर से नहीं ऐड करना है। तो जो आलू है इसी से हम रस को गाढ़ा करेंगे। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कुछ बहुत बड़े आलू हैं, बाकी मैंने अच्छे से फोड़ लिए हैं। अब चलिए इसको जो है बनाना स्टार्ट करते हैं। तो मैंने यहाँ पर पैन चढ़ा लिया है और इसमें मैं ऐड करूँगी देसी घी, और बहुत ही कम घी में मैं ये सब्ज़ी बनाने वाली हूँ, बिल्कुल भी ऑयली नहीं होएगी। तो आप अगर ज़्यादा ऑयल खा के परेशान हो चुके हैं तो बिल्कुल एक चम्मच घी से आप ये सब्ज़ी बना सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक बड़ा चम्मच देसी घी लिया था, उसमें मैंने चौथाई छोटा चम्मच जीरा डाल दिया है और एक हरी मिर्च को मैं इसमें कट करके ऐड कर रही हूँ। जीरा थोड़ा सा ब्राउन हो जाए उसके बाद इसमें हम डालेंगे अदरक। तो इसको थोड़ा सा चला लें, बस जीरा हो चुका है हमारा। इसके बाद ये करीब आधे इंच का टुकड़ा अदरक का है, इसको मैंने घिस कर ऐड कर दिया है। और अब सब चीज़ों को थोड़ा सा भूनेंगे, ज़्यादा लाल नहीं करना है हमें अदरक को। इसके बाद जो हमने आलू फोड़ कर रखे हैं इसको ऐड कर देंगे। थोड़ा सा हमें आलू को इसके साथ भूनना है अच्छे से। जो ये घी हमने ऐड किया है उसकी वजह से थोड़े से आलू भुन जाएं। इस सब्जी में इतना स्वाद आता है ना कि आप कुछ भी ऊपर से अलग से टमाटर या कुछ और नहीं डालोगे फिर भी ये बहुत ही टेस्टी बनती है। तो यहाँ पर मैंने करीब आधा छोटा चम्मच इसमें सेंधा नमक डाल दिया है, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। और चौथाई छोटा चम्मच मैंने इसमें काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है। एक छोटा चम्मच मैंने इसमें आमचूर पाउडर डाला है और सब चीज़ों को मिक्स कर लिया है। आमचूर पाउडर अगर आपके घर में नहीं खाया जाता है तो आप इसकी जगह पर नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। तो बस इतने ही मसाले हमें इसमें ऐड करने हैं और हमारी सब्जी इतनी लाजवाब बनेगी कि मैं आपसे क्या ही बताऊं। तो यहाँ पर एक और चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि थोड़ी धनिया जितनी मैंने आपको दिखाई इतनी धनिया आप इसी वक्त इसमें ऐड कर दीजिए, यानी पानी डालने से पहले हमको इसमें ऐड करना है। और धनिया और आलू को साथ में हम पानी के साथ बॉईल करेंगे, यानी सब्जी को पकाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो मैंने आधा ग्लास पानी ऐड किया है और अभी मुझे लग रहा थोड़ा सा और ज़रूरत पड़ेगी, तो करीब आधा ग्लास ही और मैं इसमें पानी ऐड करूंगी। तो आप एक ग्लास के करीब या सवा ग्लास के करीब इसमें पानी ऐड कर सकते हो, क्योंकि इसे हमें धीमी आंच पर पकाना है जिससे कि ये अच्छे से गाढ़ी हो जाए। तो जैसे मैंने बोला कि धनिया हम बाद में ऊपर से और भी डालेंगे, बट इस स्टेज पर भी आपको धनिया ऐड करनी है पानी डालने से पहले। यहाँ पर मैंने चौथाई छोटा चम्मच जीरा पाउडर भी डाला है, ये भुने हुए जीरे का पाउडर है।
और बस अब हम इसको ढककर पकाएँगे जब तक कि सब्ज़ी हमारी अच्छे से गाढ़ी नहीं हो जाती। तो धनिया डालने का जो पर्पस था वो मैं आपको बता देती हूँ कि ये फ्लेवर देती है आपकी सब्ज़ी को। धनिया ऊपर से डालने से तो वो सुंदर दिखेगा, I am sure अच्छी लगेगी, बट ये जो धनिया इस वक्त हमने डाली है, पानी के साथ पक रही है, इस वक्त ये जो है इतना अच्छा फ्लेवर देगी आपकी सब्जी को कि आपको एकदम मज़ा आ जाएगा खाने में। तो ये आप पहले जो सब्जी थी उतने पर भी आप चाहें तो अगर थोड़ी ज़्यादा रस की आप चाहते हैं खाना तो उतने पर भी आप बंद कर सकते हैं गैस को, बट यहाँ पर मुझे थोड़ी और गाढ़ी करनी थी तो यहाँ पर मेरे मन मुताबिक सब्जी अब गाढ़ी हो चुकी है, अब मैंने गैस को बंद कर दिया है। इसके बाद हम ऊपर से इसमें थोड़ी सी गार्निशिंग के लिए धनिया और ऐड करेंगे और बस हमारी सब्जी बिल्कुल रेडी है। बिल्कुल लटपटी सी आप देख रहे होगे कि कितनी अच्छी गाढ़ी भी हो गई है और मतलब ऐसा पानी वाली टाइप से बिल्कुल नहीं दिख रही और हमने इसमें कुछ भी टमाटर वगैरह का ऊपर से यूज़ नहीं किया है। थोड़े से फ्लेवर्स के लिए मैंने इसमें सिर्फ आमचूर पाउडर जो है जीरा पाउडर एंड काली मिर्च का पाउडर डाला था और सब्जी हमारी बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुई है। ये रही सिंघाड़े की क्रिस्पी गोल गोल फूली हुई सी जो है पूड़ियाँ। इसकी रेसिपी जैसे मैंने बताया बस आने ही वाली है। मतलब कई बार होता है ना कि आप कुटू के आटे की पूड़ी बनाते हो तो वो थोड़ी सी आ, मतलब कुरकुरी बनती है, बट सिंघाड़े की आटे की पूड़ी आपकी सॉफ्ट हो जाती है। बट जो तरीका मैंने इसमें आपको बताया है, आपकी पूड़ी इतनी ज़्यादा कुरकुरी बनेगी और फिर भी खाने में एकदम मस्त लगेगी, बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट बनती है। तो आप भी इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। एंड आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, जिससे मेरे आने वाली सारी रेसिपीज़ की या वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिलेगी। एंड ये बिल्कुल फ्री है। तो आप देख सकते हो कितनी अच्छे से गाढ़ी हो चुकी है ये सब्जी, कहीं से भी ऐसा नहीं लग रहा है कि हमने इसमें टमाटर का यूज़ नहीं किया है। आई होप आप सबको आज का ये वीडियो कुछ हेल्पफुल लगा होगा। वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो आप इसको जो है लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ। एंड बने रहिएगा मेरे चैनल पर आगे भी और भी ऐसे इंटरेस्टिंग एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखने के लिए। ये देखिए पूड़ियाँ कितनी अच्छी तैयार हुई हैं, बिल्कुल भी जो है आ, मतलब कड़क नहीं लगेंगी आपको खाने में, कुरकुरी रहेंगी। कुरकुरी अलग चीज़ होती है और कड़क अलग चीज़ होती है। कितनी फूली हुई है पता है। ये जो है रेसिपी मैंने बना ली है और इसको काफ़ी टाइम रखने के बाद भी इसी तरीके से ये पूड़ियाँ फूली हुई थी। तो ज़रूर इसको चेकआउट कीजिएगा, आपको बहुत ज़्यादा अच्छा लगेगा। फिर मिलूंगी एक और नए वीडियो में, तब तक take care and thank you for watching.